नमस्कार प्रकृती के तीन कड़वे नियम हैं जो की सत्य हैं पहला नियम यदि खिर्ट में बीज ना डालें तो क्या होगा? तो क्या होगा कि कुद्रत घास फूस से उसे भर देगी? ठीक उसी तरह से जिस प्रकार से यदि हमारे दिमाग के अंदर सकारात्मक विचार ना भरें तो क्या होगा? तो नकारात्मक विचार अपनी जग्ये बना लेगे प्रकृती का दूसरा नियम जिसके पास जो होता है वह वही बाटता है अमालीजी जो सुखी है वो सुख वाटता है जो दुखी है तो दुख वाटता है जो ज्यानी है तो ज्यान वाटता है वो भ्रहमित है तो वो भ्रहम वाटता है और यदि कोई भैभीत है तो वो भैवाटता है वही प्रकृती का है तीसरा नियम कि आपको जीवन में जो भी मिले उसे पचाना सीखू क्योंकि भोजन नहीं पचने पर क्या हो जाता है रोग हो जाते हैं, रोग बढ़ते हैं और पैसा न पचने पर दिखावा बढ़ता है वहीं अगर कोई बात आप से किसी ने कही और बात न पची तो क्या होगा, बात ना पचने पर चुगली बढ़ती है, प्रशंसा ना पचने पर अहंकार बढ़ता है, निंदा ना पचने पर दुश्मनी बढ़ती है, और वही राज ना पचने पर खत्रा बढ़ता है, दुख ना पचने पर निरासा बढ़ती है, और सुख ना पचने प क्या होता है पाप बढ़ता है यहीं जीवन का सत्य है धन्यवाद